दिपावली पर्व में गोरा गोरी का विसेज महत्व हमारे 36 गड़ के पारंपरिक धरोहर सुवा कर्माद दर्या पंथी रावत नाचा है जिससे हमारा गहरा नाता रहा है वैसे ही दिपावली में आदिवासी परंपरह में गोरा गोरी को लोग धूम धाम से मनाये जाता है आज के दिन आदिवासी समाज के लोगों द्वारा गोरा इसर रानी के विदिवत विवाह कराते हैं जिसके लिए समाज के लोग सुबह के समय गाओं के ठाकूर देव से मिट्टी खोद कर गोरा गोरी को सिर जाया जाता है और रात के समय गोरा यानि सिव जी अपने नंदी में सवार होकर गोरी रानी से विवाह रचाने के लिए जाते हैं जहां गाओं के लोग बाराती और घराती बनकर गाजी बाजी के साथ आतिस बाजी के साथ सुवा कर्मा ददर्या नित्ति के मनमुहक प्रस्तुती से लोग मंत मुद्ध हो जाते हैं इस एक दिवस्या कारेकर्म को देखने के लिए आसपास से काफी संख्या में लोग पहुंचते हैं वही सिर्जाय मूर्ति को रात में ही गौरा गौरी को स्थापित किया जाता है जिससे सुबा गोबर्धन पूजा के दिन विसर्चित किया जाता है इस सम्बन्द में गौरा समिती के अध्यक्ष बजरहा ध्रू ने बताया कि यह परंपरा वर्सों से पुर्वजों के जमाने से चलिया रहे हैं जिसे लक्ष्मी पूजन के दिन सिवजी और माता पारवती की स्थापना का विसेस महत पर रहता है इसे घ्रामीन एवं पहाडी वनांचल शित्र में जादतर देखने को मिलता है पारवती रहे हैं और उनको पराव जाते हैं इस प्रकार से मा भवानी बाबा का शाधी का इद्रम चालू हो जाता है मुंगेली से प्रितम दिवाकर की रिपोर्ट पसेख तरही सीजी विजन टीवी